नमस्कार स्वागत है आप सभी गए इंडेटीवी क्रिकेट में आपके साथ मैं हूं प्रियान शर्मा और IPL सीजन 17 अब अपने उत्रार्थ की तरफ चल पड़ा है याने की एंड की तरफ चल पड़ा है यहां पर हर एक मुकाबला अब बेहदी एहम होता जा रहा है चाहे टी क्योंकि यहां पर अगर राजिस्थान रॉयल्स और केक्यार को छोड़ दिया जाए तो सभी टीमों के बीच जंग देखने को मिल रही है और काच का मुकाबले की अगर बात की तो चिन नई सुपर किंग्स वासे पंजाब किंग्स के बीच मुकाबला खिरा जाएगा पहली कभी वो पिच जैसे लगती है कि यहां पर 200-500 रन बन जाएंगे तो कभी लगता है कि बहुत एक सो चालिस भी मुश्किल है अगर आप देखें पिच की जो पुरानी नेचर रही है वहां पिच की नेचर चेंज हुई ऐसा लगा कि दो तिन जो स्ट्रिप है वो चेंज हो ग प्रफाबला अपने नाम कर लिया याने कि भाई साब बहुत ही कंफ्यूजन है कंफ्यूजन ही कंफ्यूजन है सॉल्यूशन कुछ पता नहीं सॉल्यूशन अब हम ढूणेंगे कि इस पिच का तोड क्या है क्या बताती है पिच चलिए इस पिच रिपोर्ट में CSK वास प्रिसिंग नेचर है ना अगर चिन्रे पिच के बात करें तो स्पिनर्स को तो मदद देगी ही देगी चाहे किसी भी टीम केек सामने वहां पर टेकना चिन्रे के पिच पफे टिकना इतना आसान नहीं होगा बहुत ही जिल्चस्ट ये भी रहने वाला है कि मोहिन अली को यहाँ पे रुतराज गायकवर और महेंदर सिंग धूनी कैसे यूज करते हाला कि थोड़ से सवाल यहाँ पे रुतराज गायकवर गेंज में थोड़ा उंगलिया फिरा ना जानते है न याने की डालना आता है उनको अच्छे से उनको भी यहाँ पे मदद मिलेगी उम्मीद दीपक चाहर को यह होगी कि कहीं ना कहीं वो अपनी स्लो पेस के साथ कुस्तो विगट यहाँ पे लेना शुरू करें इस IPL सीजन 17 में वहीं अगर आप देखें इस सीजन इस पिच की नेशर कैसी रही है इस मैदान की पिचिस की नेशर यहाँ पे ऐसी रही है कहीं ना कहीं कि आपको पहले बल्लेबाजी करने शीए पहले बल्लेबाजी करने को देखेंगी जो भी टीम यहाँ पर पहले टॉस जीतती है और कहीं ना कहीं क्यों यह रीजन वो मैं आपको बता देता हूँ क्योंकि पिच की नमी है जो पिच की फ्रेशनेस है वो पहली पारी में तो जादा ची रहती है यहाँ पर चेज यहाँ पर ज्यादा हो जाता है इस चीज का भी ध्यान रखना होगा जो भी टीम यहाँ पर सेकंड इनिंग्स में बल्लेबाजी करेगी तो यह बड़े बड़े पॉइंट्स ने यहाँ पर कि अगर आपने टॉस जीत लिया है चेज इज तो पहले बल्लेबाजी कीजिए पंजाब चिंग्स यहाँ पर मुकाबहा हार जाती है तो उनके लिए पूरा कैम्पट ओल्मोस्ट ओवर हो जाएगा वहीं अगर बात करें CSK की तो CSK के लिए मौका है कि ये जीत हासिल करके यहाँ पर जो टॉप 4 की लड़ाई है उसको टॉप 2 की तरफ वो आगे बढ़े और कहीं न कहीं अपना दाविदारी और मजबूत करें देखते हैं आज इस मुकाबले में किसकी जीत होगी पूरे दिन यहाँ पर नजर बनी रही है हमारी इंडिया डीवी क्रिकेट में तो आपसे वही दरखास है कि चैनल को सब्स्क्राइब करना न भूले और साथी साथ नोडिफिकेशन बेल को भी दमा दो यार ताकि आपको परस चल जाए कि हम लोग लाइव आचुके पाकेज़ लगातार इने टीवी क्रिकेट में आईपियल सीजन 17 के और उसके बाग की टीटवेंटी वोल्लकप की लगातार हम आपको देते रहेंगे